उम्मीद, विश्वास और संकल्प हो तो फिर हर काम में सफलता प्राप्त की जा सकती है। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप कक्षा 9 से लेकर 12वीं की किताबें मेरे साथ पढ़ते हैं, मेरे साथ उनका अध्ययन करते हैं, तो आपको 9 से 12 तक का कोई भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है जो वो नहीं छूटेगा। साथ ही साथ आपका हिंदी साहित्य का इतिहास भी बहुत मजबूत हो जाएगा। वो किस प्रकार हो जाएगी, 9 से 12 की जितने भी हम पुस्तकें पढ़ेंगे, जितने भी पाठ पढ़ेंगे, उनका जो परिचय है, पुस्तक में जितना परिचय दिया गया है उससे कहीं ज़्यादा उनकी रचनाएं वगैरह, उनके जीवन में क्या कुछ उन्होंने विशेष किया, वो सारी की सारी चीज़ें मैं परिचय के साथ में ही आपको लिखवा दूंगा। और साहित्य इतिहास के अंदर जो 9 से 12 वाले पाठ होते हैं, उनके जो रचनाकार होते हैं, उनकी कौन सी इंपॉर्टेंट रचनाएं क्या कुछ होती है, किस कौन से काल के हैं, छायावाद के हैं, प्रगतिवाद के हैं, द्विवेदी युग के हैं, कौन से युग के, वो सारी की सारी चीज़ें मैं परिचय के साथ में आपको लिखवा दूंगा। तो अगर आप 1st ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आपका साहित्य इतिहास भी मजबूत हो जाएगा, साथ साथ में हिंदी का, और पाठ भी कंप्लीट हो जाएंगे। और केवल आप 2nd ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके 9 से 12 वाले पाठ भी कंप्लीट हो जाएंगे और साथ ही साथ में साहित्य इतिहास भी तैयार हो जाएगा। तो 9 टेंथ की जो केवल केवल और केवल 1st ग्रेड की तैयारी करने वाले साथी हैं, वो 9 टेंथ के अगर पाठ नहीं भी पढ़ना चाहें तो परिचय तो ज़रूर ज़रूर देख लें अपने वीडियो से, क्योंकि हर परिचय में जितना पाठ में दिया है उससे कई गुना ज़्यादा है जो परिचय में आपको साथ साथ में लिखवा दूंगा। तो आपका साथ ही साथ हिंदी साहित्य का इतिहास भी आपके तैयार हो जाएगा। अब पहला हमने जो बिंदु लिया है उस पर चर्चा करते हैं। आपको अगर आप सेल्फ पढ़ते हैं कहीं से, कोई भी कोचिंग वगैरह नहीं देखते हैं, कोई भी वीडियो नहीं देखते हैं, कि 9 से 12 तक की हिंदी की पुस्तकों को किस प्रकार से पढ़ें कि कुछ भी महत्वपूर्ण तथ्य नहीं छूटें। साथियों, जब भी आप किताब पढ़ो तो जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगे, किसी और ने क्या बताया उन्हें, जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगे उसको अंडरलाइन करते जाना, रेखांकित करते जाना। जब दूसरी बार आप उस किताब को पढ़ो तो उसको लिख लेना, जो भी आपने रेखांकित किया है उसको लिख लीजिएगा। और दूसरी बार जब पढ़ोगे तो आपको लगेगा ये यार ये मैंने पहले अंडरलाइन नहीं किया था और ये भी इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है यहाँ पर, तो उसको भी साथ में लिखते जाना। तो नोट्स किस प्रकार बनाओगे, कोई भी रजिस्टर ले लेना और चैप्टर वाइज, कक्षा 9 चैप्टर फर्स्ट हो गया, फिर सेकंड हो गया, फिर थर्ड हो गया, तो उसके परिचय को डिटेल से लिख लेना, क्योंकि डिटेल से मैं लिखवाऊंगा आपको, तो आपको डिटेल से सारी चीज़ें लिखनी है परिचय, क्योंकि वो हिंदी साहित्य इतिहास में भी काम आ जाएगी आपके। और फिर चैप्टर के अंदर जो जो भी संवाद होगा पात्रों के बीच में, कोई किसी ने कुछ इंपॉर्टेंट कथन कहा है, वो सारी की सारी चीज़ें आप लिखते जाना। इस तरीके से 9 से 12 वाली आपकी कंप्लीट तो पाठ तैयार हो जाएंगे। अंडरलाइन करते जाना, चैप्टर वाइज लिखते जाना है, परिचय डिटेल से बताऊंगा। 9 से 12 वाले तमाम पाठ भी हो जाएंगे, हर एक चीज़, कुछ भी नहीं छूटेगा। साथ ही साथ आपका साहित्य इतिहास भी है जो तैयार हो जाएगा। एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ, जो 2nd ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं वो साथी तो 9 से 12 कंप्लीट देखेंगे ही, साथ ही साथ परिचय डिटेल से लिखाऊंगा तो इनका साहित्य इतिहास तैयार हो जाएगा। ठीक है मामला। और जो केवल और केवल 1st ग्रेड की कर रहे कि हमें तो 2nd ग्रेड से कोई मतलब नहीं है, तो वो 9th और 10th के पार्ट तो देखेंगे नहीं, क्योंकि उनके तो 11th और 12th के चैप्टर होंगे। लेकिन 9 और 10 के जो परिचय करवाऊंगा मैं, कवि परिचय करवाऊंगा, उन परिचय को बिल्कुल डेप्थ से करवाऊंगा। जैसे प्रेमचंद के बारे में पाठों में तो मिलता है कि ये प्रमुख उपन्यास थे, इनका जन्म यहाँ हुआ था, इन्होंने ये शिक्षा की थी, इनका मूल नाम ये था, इस उपनाम से रचना करते, इतना ही मिलता है। लेकिन वहाँ पर कौन-कौन सी और रचनाएं, उनका रचना काल क्या है, रचनाओं का रचना काल क्या है, वो कोर्ट से पूछा जाता 1st ग्रेड में। तो परिचय को मैं डिटेल से करवाऊंगा तो आपका यहाँ पर साहित्य इतिहास भी तैयार हो जाएगा। तो 1st ग्रेड के साथी भी 9 से 12 तक कंप्लीट देखें तो आपका लिटरेचर तैयार हो जाएगा, लगभग चीज़ें, क्योंकि वहीं से पूछे जाते हैं ज़्यादातर। और आपके 9 से 12 वाले पार्ट है जो कंप्लीट बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयार हो जाएंगे। यही सूचना देनी थी। जल्दी ही प्रारंभ करते हैं हम, हो सकता है आज से या फिर कल से ही अपनी 9 से 12 वाली पुस्तकें प्रारंभ हो जाएगी। वीडियो को आपको लाइक कर देना है, शेयर कर देना है सभी साथियों को, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। और व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर आप स्टेटस ज़रूर लगाएं ताकि और साथी भी जुड़ सके, उनकी भी मदद हो सके। फिर मिलता हूँ।